किसान साथियों, आज हम ऐसे कीटनाशक के बारे में बात करने जा रहे हैं जो चबाने वाले और चूसने वाले कीटों का एक साथ खात्मा करता है। किसान साथियों, अगर आप सब्जी वर्गीय फसल करते हैं, टमाटर, गोभी, बैगन, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने जा रहा है साथियों। वैसे ये कीटनाशक तो सभी फसलों में कारगर साबित हुआ है। तो किसान साथियों, संपूर्ण जानकारी के लिए पूरा वीडियो जरूर देखिएगा। आइए इसकी शुरुआत करते हैं। तो साथियों, आज हम बात करने जा रहे हैं Alecto insecticide के बारे में। इसकी संपूर्ण जानकारी किसान साथियों हम इस वीडियो में आपको देने जा रहे हैं। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन की घंटी को जरूर दबाइएगा दोस्तों, ताकि आपको हमारे वीडियो मिलते रहें, वो भी निःशुल्क। तो साथियों, सबसे पहले हम इसकी टेक्निकल की बात करते हैं। ब्रोफ्लेनिलाइड 20% एससी फॉर्म में ये आता है। साथियों, ये सफ़ेद और लिक्विड रूप में ये आता है, गाढ़े फॉर्म में ये रहता है। साथियों, इसके मोड ऑफ एक्शन की बात करें तो ये कॉन्टैक्ट और इंजेक्टिव तरीके से ये काम करता है साथियों। साथियों, जब हम इसका स्प्रे करते हैं और कीट जैसे ही इसके संपर्क में आते हैं तो उनका खात्मा हो जाता है साथियों। ये कहलाता है कॉन्टैक्ट बेस पे। अच्छा, ट्रांसमिनार एक्शन भी इसमें है। जब आप इसका स्प्रे करते हैं, पत्तियां ऑब्जर्व करके नीचे की ओर भी दवा आसानी से चले जाती है और इस तरीके से पूरा का पूरा जो हमारा पौधा होता है वो ये दवाई कवर कर लेती है और कीटों से रक्षा करती है। साथ ही ये विभिन्न प्रकार के कीटों से सुरक्षित करता है हमारी फसल को, खासकर थ्रिप्स, फूड ब्रोलर, फर्नीचर कैली, तमाकू कैटरपिलर, ऐसे खतरनाक कीटों को ये नियंत्रित करने का काम करता है। इसकी बात करें कि आप इसे किन फसलों में आप इस्तेमाल कर सकते हैं, तो, तो कंपनी का जो कहना है साथियों, आप इसका इस्तेमाल भिंडी, बैगन, टमाटर ऐसे फसलों में कर सकते हैं, लेकिन आप इसका इस्तेमाल जो है उन फसलों में भी कर सकते हैं जिसमें आपको थ्रिप्स देखने को मिले, आपको जिसमें कैटरपिलर देखने को मिले, चबाने वाले, चूसने वाले कीट जिन भी फसलों में लगते हैं उन सब में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसकी डोज की बात करें साथियों तो आप 50 एम एल ले लें और 200 लीटर पानी में आपको इसका घोल बनाना है और स्प्रे करना है। अब इसको स्प्रे करते समय साथियों हमें कुछ सावधानियां भी रखनी है। सावधानियां सिंपल सी हैं, सीधी सादी सावधानियां हैं। देखिए, आपको क्या करना है, इसका स्प्रे शाम के वक्त करना है या सुबह अर्ली मॉर्निंग इसका स्प्रे करना है। धूप में आप इसका स्प्रे बिल्कुल भी ना करें। ज़्यादा तेज़ धूप होने पर ये इसका जो विपरीत रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं। इसकी रेन फास्टनेस की बात करें साथियों तो अगर आप इसका स्प्रे करते हैं तो लगभग एक घंटे तक बारिश नहीं होना चाहिए। अगर एक घंटे के अंदर बारिश हो जाती है तो फिर ये उस तरीके से ये काम नहीं करता है। तो लगभग एक घंटे का समय होना ज़रूरी है, उसके बाद ये बहुत ही आसानी से काम करता है और फिर पानी में ये घुलता भी नहीं है। जब आप इसका स्प्रे करते हैं साथियों तो ये लगभग 20 से 25 दिनों तक ये लगातार काम करता है और हमारी फसलों को सुरक्षित रखता है। अच्छा साथियों, ये स्प्रे करने के बाद कितने देर में काम करना शुरू कर देता है? तो लगभग एक घंटे के अंदर इस ये काम करना, लगभग एक घंटे के अंदर ये काम करना शुरू कर देता है, कीटों का खात्मा करना शुरू कर देता है। आप इसको किसी भी फंगिसाइड या इंसेक्टिसाइड के साथ मिला सकते हैं बहुत आसानी से, लेकिन ध्यान रखें कि आपको किसी भी टॉनिक के साथ इसको नहीं मिलाना है। साथ ही ये छोटे से छोटे पैक में उपलब्ध है, 10 एम एल, बीस एम एल और 50 एम एल। तो इसका जो रेट है थोड़ा सा ज़्यादा है, 50 एम एल की कीमत लगभग एक हज़ार रुपये इसकी कीमत है साथियों। रेट घटते बढ़ते रहते हैं साथियों। तो कुल मिलाकर साथियों ये चूसने और चबाने वाले कीटों के लिए बहुत ही खतरनाक कीटनाशक है। साथियों वीडियो अच्छा लगा है तो एक लाइक ज़रूर करेंगे और अगर नहीं लगा है अच्छा तो आप, आप डिसलाइक भी कर सकते हैं। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हम आपके लिए ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो लेकर आते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।